हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। मैं आपके सामने आज NTPC 21 जनवरी 2021 की फर्स्ट शिफ्ट के एनालाइज के बारे में आपको बताना चाहता हूं। इसके अंदर जो जीके पोर्शन था उसके अंदर जो 11 सवाल आए थे, मैं आपको उसमें बता देता हूं कि किस किस में से आए थे। एक जो क्वेश्चन आया था वो आँख से रिलेटेड आया था कि आँख का कौन सा भाग होता है जो रोशनी के लिए अग्रसर होता है या क्रियाशील होता है, और यूएन के पहले अध्यक्ष के बारे में आया था। देखिए, अभी तक पूछा जा रहा था कि यूएन के लास्ट अध्यक्ष कौन है, यूएनओ का हेडक्वार्टर कहाँ है, लेकिन अब इन्होंने पूछ लिया कि यूएनओ का जो है फर्स्ट जो अध्यक्ष था वो कौन था, और रविंद्रनाथ टैगोर ने कौन सी बुक लिखी है जिसके लिए उनको नोबेल पुरस्कार दिया गया, तो वो गीतांजलि लिखी है। ये भी आज का सवाल था। और जो इम्पोर्टेंट डे होते हैं उनके अंदर से भी आज एक सवाल आया था कि पर्यावरण प्रदूषण दिवस कब मनाया जाता है, तो ये 2 दिसंबर को मनाया जाता है, आप ध्यान रखिएगा। और गांधी से रिलेटेड जो है एक सवाल हर शिफ्ट में आ ही रहा है। और अनुसूची में से आज ये सवाल आया था कि 8वीं अनुसूची के तहत कितनी भाषाओं को भारत की भाषाएं घोषित किया गया, तो वो 22 भाषाएं हैं। और इसमें एसबीआई का पुराना नाम क्या था, और इसके अंदर लिखा हुआ था कि एसबीआई का पुराना नाम क्या है और इस बैंक की सबसे ज़्यादा शाखाएं हैं। पंचवर्षीय योजना में से आज एक सवाल आया था कि पंचवर्षीय योजना जो पहली पंचवर्षीय योजना है वो कब शुरू हुई थी। किडनी से आज एक एक सवाल आया था कि जो लीवर होता है उसके अंदर जो उत्सर्जन का कार्य करता है वो कौन करता है। और एक ये रिपीटेड प्रश्न है कि धूसर क्रांति किससे रिलेटेड है, तो धूसर क्रांति सीमेंट से रिलेटेड है। और अट्ठारह सौ सत्तावन से एक रिलेटेड एक सवाल आया था, इसका मुझे पता नहीं चल पाया है कि सवाल क्या आया था। कुल मिलाकर जो जीके का लेवल था आज थोड़ा सा अप रहा है प्रीवियस ईयर की जो शिफ्ट थी उनके मुकाबले में। मैथ के बारे में अगर हम देखें तो मैथ से टाइम एंड वर्क से दो सवाल आए थे। जो डीआई आई थी वो ऐसा बता रहे हैं बच्चे कि डीआई थोड़ी कैलकुलेटिव आई थी, बहुत अच्छी डीआई थी। सिंप्लीफिकेशन के चार सवाल आए थे और वो बहुत ईजी थे। ट्रिगोमेट्री के दो सवाल आए थे, सिंपल इंटरेस्ट के तीन सवाल और सीरीज से दो सवाल, और सम चतुर्भुज का आज पूछा गया था, इसका क्षेत्रफल पूछा गया था। इसके अंदर इसमें एक भुजा दी हुई थी कि एक भुजा 25 है और उसका एक जो विकर्ण है वो उसका 14 दिया हुआ था और उसका क्षेत्रफल उन्होंने पूछा था। एक परिधि से आया था कि वृत्त की एक परिधि 125 डिग्री का कोण बनाती है और उसकी त्रिज्या 18 है तो उसकी परिधि या कुछ ऐसा था। और एक स्पीड एंड टाइम से था, ये दिया हुआ था कि चौवन किलोमीटर को स्पीड दी हुई थी, वो 45 मिनट में इतने कितना चलेगी, तो वही दूरी उसे 36 मिनट में तय करने में कितना समय लगेगा।
रीजनिंग के सवाल आज मुझे थोड़े कम मिल पाए हैं, तो आप देख सकते हैं। रीजनिंग में तीन जो थे पजल आए थे, शीटिंग आए थे आप बोल सकते हैं, और तीन अलग अलग शीटिंग थे और तीनों पर एक एक सवाल था। कैसे था कि ए से आई तक A B C D F G H I ऐसे दिया हुआ था, नौ आदमी थे और उनमें से नौ के नौ जो थे, नौ में से निकाल के छः आदमियों की एक टीम बनानी थी उसके अंदर, और उसमें लिखा हुआ था कि ए एच के साथ जा सकता है, ए डी के साथ नहीं जाता, ऐसा कुछ उसमें लिखा हुआ था। कोडिंग डिकोडिंग से तीन सवाल आए थे। ब्लड रिलेशन से आज बहुत ही एक सिंपल सवाल आया था कि उसमें कोई नाम दिया हुआ था कि रोहित एक तस्वीर की ओर देखते हुए बोलता है कि वह मेरी बहन के पिता का पुत्र है, तो इस तरीके से एक सवाल आया था। और ऑड इवन आउट वाले की विषम जो छाटने होते हैं चार ऑप्शनों में से, वो चार सवाल आज आए थे। मैं आपको बता देता हूँ कुछ सवाल मुझे पता चले हैं। तो ये आया था कि बारह हज़ार चार सौ छियानवे से बारह हज़ार चार सौ अड़तालीस, तो आगे क्या आएगा। तो ये देखिए आप, ये बारह हज़ार एक सौ चौबीस, एक सौ चौबीस और एक सौ चौबीस सेम है, ये इसका आधा, ये इसका आधा, तो यहाँ पे लास्ट में बारह आ जाएगा। ये जो था ये सीरीज था, ये देखो दो तिया छः, तीन छः अट्ठारह और यहाँ पे अट्ठारह तिया चौवन आ जाएगा। और एक ये टाइम एंड फ़र्क से था कि ए इतने दिन में करता है, बी इतने दिन में करता है, सी इतने दिन में करता है, तो तीनों मिल के वो कितने दिन में करेंगे। और इसके अंदर एक और time on time and work से था कि ए इतना काम, ए किसी इसका ए जो है इतना भाग इतने दिन में करता है, बी इतना भाग किसी काम का इतने दिन में करता है, तो दोनों मिलके कितने दिन में करेंगे। और एक एक घन से रिलेटेड था कि घन का जो वॉल्यूम दिया हुआ, दो घनों का वॉल्यूम अनुपात में दिया हुआ था और उनके वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल का अनुपात बताना था। सिंपल इंटरेस्ट में देखा जाए तो एक सवाल दिया हुआ था कि छः वर्षों में बारह हज़ार रुपये, नौ वर्षों में पंद्रह हज़ार रुपये, तो उसमें रेट आपको बताना था। सिंपल इंटरेस्ट का एक और सवाल पता चला है कि बारह हज़ार रुपये और ब्याज दिया हुआ था सात सौ अड़सठ और उसमें रेट हमें बताना था। सिंपल इंटरेस्ट का एक और सवाल था, आज सिंपल इंटरेस्ट के ही सवाल आए हैं, कंपाउंड इंटरेस्ट का कोई सवाल नहीं आया कि पिछहत्तर हज़ार का पाँच प्रतिशत की दर से कितना ब्याज होगा, ये बताना था। ट्रिग्नोमेट्री से आज ये साइन ब्रैकेट अड़तालीस plus theta minus cos bracket बयालीस प्लस थीटा, एक ये सवाल आया था। और एक ट्रिग्नोमेट्री से ही टेन थीटा टेन सत्तावन ऐसी कुछ वैल्यू लिखी हुई थी और लास्ट में टेन फिफ्टीन लिखा हुआ था, तो इसका एक आंसर आता। तो आज का जो ये है, आज के ये सब आए हुए प्रश्न है, इसके अंदर आप देख सकते हैं। अगर आपका नेक्स्ट शिफ्ट में एग्ज़ाम है तो आप इन सभी चीज़ों को एक बार फिर से देख लीजिए। और इतिहास जो जीके है उसको आप अच्छे से पढ़ लीजिए, क्योंकि इतिहास में से घुमा कर सवाल दिए दिए जा रहे हैं, डायरेक्ट सवाल कोई भी नहीं पूछा जा रहा। वीडियो को लाइक एंड शेयर करिए। Thank you.